Hey guys hey guys this side आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है हमारे काम की न्यूज़ में। और आज हम आज की जो न्यूज़ है मैं कह सकता हूँ कि बहुत सारी है और बहुत ही अलग अलग तरह की न्यूज़ है, बहुत सारे काम की न्यूज़ है जो शेयर मार्केट से रिलेट करती है। सबसे पहली न्यूज़ जो हमने आपको लास्ट वीडियो में बता दिया था कि आरबीआई बढ़ाने वाला है Repo Rate और उन्होंने बढ़ा दिया है फिफ्टी, मतलब अपन कह सकते हैं यानी पॉइंट फाइव परसेंट से बढ़ा दिया गया है और अब Repo Rate हो गया फाइव पॉइंट नाइन परसेंट। कहने की बात सिंपल सी बात है, जो अब जो है देखो यार, जो जिन्होंने घर बाय किया उनको फर्क पड़ेगा। अब ऐसा नहीं सिर्फ घर वालों को, सभी को फर्क पड़ेगा। लेकिन एक बात सोचने वाली है कि बार बार हमारी गवर्नमेंट कह रही है कि भैया हमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा, इंटरनेशनल जो भी इश्यूज चल रहे हैं उन सबसे हमें फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन उसके बावजूद भी हर बार रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ रहा है, हर बार Repo Rate बढ़ाया जा रहा है। मतलब फर्क पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा ये बड़ा कंफ्यूजन हो गया है। चलिए दूसरी बात जो है वो इंडिया की नहीं है, लेकिन हम लोगों ने इसलिए कवर करी है because to give you something good for your business. अगर आप बिजनेस करते हो तो मैकडोनल्ड्स ने जो है हैप्पी मील्स चालू किया है अक्टूबर के अंदर एडल्ट का। मतलब एक्चुअली क्या होने वाला है मैं आपको बताता हूँ। जो पुराने ज़माने में जैसे मान लो अपन सब हैं पच्चीस तीस साल के लोग, अब हम लोग जो अपन लोग जो वो देख, देखा करते थे कार्टून्स, उन कार्टून्स कैरेक्टर के बेसिस पर ये लोग एडल्ट you know कह सकते हैं हैप्पी मील्स लेके आने वाले हैं। यानी बड़े बड़े लोगों को उनके नॉस्टैल्जिया यानी उनके पुराने बचपन में ले जाएंगे, जो कि मुझे एक अच्छा आइडिया लगा। तो मैंने सोचा आप लोगों को एज ए बिजनेस में बताना जरूर चाहिए। तीसरी न्यूज़ मेरे मन में, मतलब मुझे ऐसा लगता भी है, Air India वांट्स, मतलब Air India जो है करना भी चाहता और शायद कर भी लेगा। जो अभी इनके नए पर्सन हैं, जो नए सी ओ एम डी हैं, वो बहुत ही ज़्यादा एक्टिव भी हैं और मुझे लगता भी है हो जाएगा। अभी मैंने Air India से भी ट्रैवल किया था तो I saw कि यार वो खाना वाना भी देते हैं और बहुत सारी चीज़ें हैं। मतलब ओवरऑल टाटा के बाद देखो ट्रस्ट बढ़ जाता है और अभी जो फ्यूचर टाटा का विजन है वो बहुत ही अच्छा लगता है। चलिए, इंडियन स्टार्टअप मार्केट में भी बिहाइंड चाइनाज, बट if मतलब वो जा सकता है, बहुत ही ज़्यादा फ्यूचर में ग्रो कर सकता है, ये कहना है फेसबुक के को फाउंडर का। अब आपको लगता है फेसबुक के को फाउंडर है मतलब क्या ये हमारे श्री श्री <laughs> मार्क जुकरबर्ग ने बोला है, तो आंसर है नहीं। फेसबुक के तीन चार को फाउंडर हैं, यहाँ पे आप देख सकते हो, नाम देख रखा है, बहुत ही डिफिकल्ट नाम है, एडुआर्डो सेवरिन, पता नहीं, I am sorry if I am taking the name wrong, but उन्होंने अभी अभी कहा कि भैया इंडिया का जो Uh, मतलब स्टार्टअप है वो बहुत जल्दी चाइना को टेक ओवर कर देगा, जो मैं भी मानता हूँ। रीज़न है देखो यार, हमारे यहाँ पोटेंशियल बहुत है लेकिन हम उसे यूज़ करना नहीं जानते। हमारे यहाँ लोग बहुत आलसी हैं, काम करने वाले लोग कम मिलते हैं, बकर करने वाले नहीं, बातचीत करने वाले लोग ज़्यादा मिलते हैं, इस तरह का प्रॉब्लम है। अदरवाइज इंडिया चाइना से बहुत आगे बढ़ सकता है, ये मेरा ही मानना है। एक अच्छी न्यूज़ थी, मैंने सोचा आपके साथ जरूर बताना चाहूँगा। Elev8 जो है 200 मिलियन डॉलर का फंड बना रहा है जो इन्वेस्ट करने वाला है स्टार्टअप्स में। देखो स्टार्टअप्स में ऐसा नहीं है कि फंडिंग्स नहीं आ रही है, मैं मानता हूँ बड़े बड़े स्टार्टअप्स को फंडिंग नहीं मिल रही है, जो जाइंट बन चुके हैं उनको फंडिंग नहीं मिल रही है, लेकिन छोटे छोटे स्टार्टअप को फंडिंग मिल रही है। मतलब मैं कह सकता हूँ सबसे बड़ों को मिलेगी, सबसे छोटों को मिलेगी, बस बीच वाले बेचारे उलझ गए। सबसे बड़ों को अभी नहीं मिल रही लेकिन मिलेगी। क्यों? आज एक बात बताओ, किसी भी कंपनी का नाम ले लो, लेट सपोज अनअकैडमी, अनअकैडमी में सात हज़ार करोड़ रुपए के आसपास इन्वेस्टर्स ने पैसा डाला है। क्या वो पैसा डूबने दिया जा सकता है? नहीं। तो इन कंपनीज को, अनअकैडमी को, बायजूस को, पेटीएम तो अब खैर लिस्टेड कंपनी हो गई है, जो भी दूसरी कंपनी है स्विगी वगैरह है, इन सबको फंडिंग इसलिए मिलेगी ताकि ये कंपनी कभी डूबे नहीं। Meesho की दो न्यूज़ है। पहली न्यूज़ ये है कि Meesho ने रेस कर लिया 192 million dollar festive season sale के नाम पर। तो भैया सीधी सी बात है, फेस्टिव आने वाला है, त्योहारों का माहौल है और हिंदुस्तान में मुझे ऐसा लगता है कि हिंदुस्तान की जो इकोनॉमी है वो त्योहारों के दम पे ही जिंदा है। आप सोच के देख लो त्योहारों में कितना कुछ होता है, तो उसको लेते हुए इन्होंने किया है and which is a very good thing. अभी एड्स वेड्स आप देखोगे, Meesho के मैंने एक एड देखी थी जिसमें सारे एक्टर्स को लिया, वो लोग सारे एक्टर्स को लिया, मतलब सारे अच्छे अच्छे एक्टर्स बड़े बड़े आ गए थे, जिसमें क्रिकेटर्स वगैरह भी आए थे, which says कि Meesho मार्केट को कैप्चर करना चाहता है। लेकिन एक क्वेश्चन है, वो अगले सेशन में पूछूंगा। ONDC लाइव हो चुका है, goes live, Bangalore become first city to use India's. लेकिन ये अभी जो है लाइव हो चुका है, बैंगलोर पहला बन चुका है, पंद्रह सिटीज में आने वाला है। लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये अभी पब्लिक नहीं है, ऑन डिमांड है। मतलब अभी हर इंसान जो है ONDC को यूज़ नहीं कर सकता, अभी कुछ लोगों को ही ONDC का एक्सेस मिलेगा। जैसे जैसे लोग ONDC को एक्सेस करते जाएंगे, फिर वहां पे जाएगा ONDC से, उन लोगों से वो फीडबैक लेंगे कि हाँ भैया आप बताओ सही है कि नहीं है, फिर जो है उसके ऊपर करेक्शन किए जाएंगे, then public होगा। मतलब मैं कह सकता हूँ एक डेमो वर्जन आया है। हाँ, demo version is a right word, I don't know right, but ठीक है। Bengaluru based Happy Belly wins trademark infringement case against Amazon. बिल्कुल जीत चुके हैं, बेकरी का सामान था, मतलब अमेजॉन से जीतना पॉसिबल है। मैंने सोचा ये आपको बता दूं कि कितनी भी बड़ी जॉइंट क्यों नहीं हो, अगर आपके इरादे मजबूत हो और अगर आपका बिजनेस का आइडिया अगर आपका है तो कोई भी उसे कॉपी नहीं कर सकता, ये आपको समझना पड़ेगा। एंड ये जो चीज़ें हैं वो आपके लिए है। और आ, आ, ऐसा ही नहीं, अमेजॉन के बारे में हमको पता है, अमेजॉन क्या करता है, बहुत सारी ब्रांड्स की कॉपी करता है, इनफैक्ट प्रोडक्ट तक कॉपी करता है, जो कि अमेजॉन की गलती है, बट ठीक है, आप चाहो तो जीत सकते हो। और ये बहुत ही अच्छी न्यूज़, और मैं आपको इसमें पर्सनल अपना एक्सपीरियंस बताऊंगा। टाटा इंडस्ट्री जो है अपना पूरा डिजिटल ई कॉमर्स जो है वो टाटा नियो के अंदर लेके आने वाली है। अब अगर मुझे नहीं पता आप लोगों ने टाटा नियो अभी तक डाउनलोड किया है नहीं किया है, मैंने टाटा नियो यूज़ किया है। टाटा नियो से टाटा के किसी भी प्रोडक्ट में आपको 15, 20, 30% तक डिस्काउंट मिल रहा है। मतलब टाटा होटल्स में मैं एक बार जा रहा था तो मैंने उनसे पूछा कितने का होटल है, तो उन्होंने कहा दस हज़ार आठ सौ, रफली अराउंड ग्यारह हज़ार रुपये के आसपास मुझे पड़ रहा था। मैं टाटा न्यू का मेंबर था तो मुझे उन्होंने कहा सर आप अगर टाटा न्यू के मेंबर हैं तो वो आपको आठ हज़ार में पड़ जाएगा। मैंने कहा वाह, यही तो चाहिए हमें ज़िंदगी में। तो मुझे ये चीज़ बहुत अच्छी भी लगी, तो मैंने सोचा आप लोगों को बताऊं दैट अगर आपने टाटा न्यू अभी तक यूज़ नहीं किया तो यूज़ करके ज़रूर देखो। काश ये वीडियो पेड होती है, I am it hurts. <laughs> चलिए, Nirmala Ji ने कहा है स्टार्टअप्स को कि भैया जो गोमल डिमांड, ग्लोबल डिमांड जो है उसको पूरी करो। अब ये आ, वो कह रहे हैं मिलेट्स यानी बाजरा की, और at the end of the day देखो हम सब लोग चाहते हैं कि इंडिया से एक्सपोर्ट बढ़ना चाहिए। अभी इंडिया आ, डिफिसिट है, मतलब इंपोर्ट ज़्यादा है, एक्सपोर्ट कम है। इंडिया को अगर आपको ग्रो करना है और अगर देश को आपको पावरफुल में लेके आना है तो आपको उसको किसी भी कीमत पे एक्सपोर्ट बढ़ाना रहेगा। और अभी गवर्नमेंट का फोकस भी है, जो कि मुझे पर्सनली बहुत अच्छी चीज़ लगती है। न्यूज़ को आगे बढ़ाने से पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें और हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन कर लें। उसमें आपको हर अपडेट मिलेगा। हम कोशिश करेंगे कुछ दिनों के अंदर कुछ लोग जुड़ जाएं, उसके बाद हम लोग जो है न्यूज़ेस जो हैं वो यहाँ पे डालने से पहले वहाँ डालेंगे। और हम जानते हैं सारी न्यूज़ तो कवर नहीं हो सकती, तो शेयर मार्केट रिलेटेड जितने भी न्यूज़ यहाँ कवर नहीं हो पाएगी हम वो वहाँ ले आएंगे। ये मैंने इसलिए जोड़ा, मैंने कहा बताऊं आपको। HCL ने एक्वायर कर लिए majority stakes in vernacular edtech platform Guvi, G U V I, Guvi हुआ वैसे तो। आ, मैंने देखा था, इनकी वेबसाइट खोली थी, डिसेंट वेबसाइट है, गूगल वूगल भी इनके पार्टनर है। कहने का मतलब बहुत सिंपल सा है, आप लोगों को समझना पड़ेगा दैट अभी भी एक्विजिशन चल रहे हैं, कुछ नहीं रुका है। भले किसी को फंडिंग नहीं मिल रही होगी, किसी को एक्विजिशन नहीं हो रहा होगा, बड़े बड़े लेवल पर कुछ शायद चीज़ें रुक गई होगी, छोटे छोटे लेवल पर बहुत सारी चीज़ें चल रही है। और HCL जैसी कंपनी अगर एक्वायर कर रही है, आपको समझना पड़ेगा that they are planning to be in edutech company. Like अभी ना हर कोई ना अपने आप को डाइवर्सिफाई करना चाहता है, लेकिन डाइवर्सिफाई करने से पहले एक धंधा बना लो, उसके बाद डाइवर्सिफाई करना, ये एक बेसिक गलती है जो करते हैं। आ, इन्होंने कहा है कि भैया जोमेटो जो है फिफ्टी परसेंट ग्रो होने वाला है एक साल के अंदर। आपको क्या लगता है जोमेटो का शेयर फिफ्टी परसेंट ग्रो करेगा? वैसे अगर आप लास्ट वन ईयर का कंपेरिजन करोगे तो जोमेटो का शेयर फिफ्टी परसेंट घटा है, ठीक है, लेकिन फिर भी एम के जो है उनका ऐसा कहना है कि भैया जोमेटो जो है उसको बाय कर लो, एक साल के अंदर फिफ्टी परसेंट की ग्रोथ देगा। मैं सोच रहा हूँ और ख़रीद लूँ क्या, मेरे पास मुझे आईपीओ में खुला हुआ है यार, अब क्या बताऊँ दर्द कितना है। उस दिन इतनी खुशी हुई थी, आज दर्द हो रहा है। पीएम मोदी जो है 5G service launch करने वाले। यस गाइज, इंडिया के अंदर 5G आने वाला है, मैं बहुत एक्साइटेड हूँ। बट मुझे अभी भी लगता है क्या 4G hundred percent आ गया है इंडिया के अंदर? क्या 4G पूरी तरह से इंडिया के अंदर एग्जिस्ट करता है? क्या लोग उसे यूज़ कर पा रहे हैं? क्या हमें मिल पा रहा है? ये एक सोचने वाला सवाल है, लेकिन फिर भी कोई बात नहीं, अच्छी बात है 5G आने दो। दूसरी बात, फेस्टिव में Meesho ने 68% ऑर्डर की ग्रोथ दिखाई है, 60% ट्रांजैक्शन में जंप हुआ है। मेरा क्वेश्चन है प्री शो को लेके, पहले तो मुझे ऐसा लगता था Meesho फेक है, अभी मेरे बहुत सारे लोग हैं, इनफैक्ट हमारे ऑफिस में भी जो टीम है उसमें से भी जो इस चैनल का जो बेस डालने वाला भरत, उसने भी Meesho को जो है Meesho पे वो भी काम करता है, तो मुझे पता पड़ा मतलब वो Meesho पे सेल करता है प्रोडक्ट। पहले मुझे Meesho एकदम फेक लगता था, आज देख रहा हूँ कि Meesho इतना ग्रो कर रहा है। क्या Meesho इंडिया का मार्केट लीडर बन सकता है? कमेंट करके ज़रूर बताओ। मुझे मुझे एक बहुत बड़ा डाउट है, मतलब मुझे मैं कभी कभी सोचता हूँ यार कर तो सकता है, क्यों नहीं कर सकता है। तो कमेंट करके ज़रूर बताओ, आपको लगता है क्या Meesho कभी भी इंडिया का जो है वो मार्केट कैप्चर कर पाएगा? आज के लिए इतना रखते हैं, बहुत सारी न्यूज़ थी मगर उसके बावजूद भी मज़ा आया। आ, ऐसी न्यूज़ और चाहिए तो प्लीज़ आप बताइए हमें, और हमें बहुत मज़ा आएगा।